कि शाम जिनकी नए जगडों में फसादों में कटी रात बस खुद कुशी करने के इरादों में कटी ऐसे कम बख्तों को मरने से बचा लू तो हसुआ भारत में रहना है तो भारत से प्यार करो नहीं इस भारत से मुख मोड जाईये जिस मुलक के रिवाजरीती नीती हों पसंद उस मुलक से ही ने जनाता जोड जाईये एक राजा ने मांग भरी फिर मेरा मस्तक फोड दिया पांच साल वाला गठ बंधन दस महिने में तोड दिया सुल जाविबाद स्री राम जन्म भूमी वाला बन रहा मंदिर है जै सिया राम की नाच नर नारी जूम धरती को चूम चूम देव गण बोले जय जय योध्या द्रांटि तुमने गोकुल की गोपियों से अगर प्रेम काव्या करन पढ़ा फर्क नहीं होता है राजा और भिखारी में दोनों की सांसें काटी है समय की तेज कटारी दोस्तों नमस्कार मैं डॉक्तर प्रवीन शुक्ल आपको प्रणाम करता हूं सत्मोला कवियों की चौपाल में आपका हर दिक स्वागत करता हूं मैं तेरे बच्चे का बाप बनने वाला हूं यह देख ओ फुद्दू एक गया से बड़ा गुबारा अपनी माँ को दिखाई हो लाइफ में कुछ बातों का पचना बहुत मुश्किक और जब हो साथ सत्मोला और उसका चट्पटा तेस्ट तो हर चीज बचेगी असानी सत्मोला चीज़ बचेगी असानी सत्मोला चीज़िबरेटे रिलीज़ फुक्रे 3 इंपेटर्स नियर्यू सत्मोला कवियों की चोपाल में सभी दर्शकों का हार्दी कविनन्दन है सत्मोला कवियों की चोपाल आपकी अपनी चोपाल सत्मोला कवियों की चोपाल में आज हमारे साथ देश ही नहीं बलकि अंतरास्टे इस्तर पर जिनोंने हास्से को पैचान दी और वो भी जिस प्रकार शर्दे दादा अलडविका नेरी ने हास्से को गजल में पिरो करके प्रस्तुत करते थे और उनके कई काल जाई गजले काल जाई गीत आज हमारे सत्मोला कम्योग चुपाल की एक अमुल्ले निधी बन चुकी है आज जदी अलडविका नेरी जी के ऐसे चर्चित गीतों को कोई सर्च किया जाता है तो यूट्यूब पर या अलग जितनी भी लाइवरियो में सत्मोल कम्योग चुपाल के ही शोव निकलेंगे यह हमारी एक बहुत बड़ी सफलता है और यह सामुएक सफलता है और सीज सफलता को आगे बढ़ाने के लिए इस मिशन को आगे बढ़ाने के लिए मेरे पुराने साथी दीपक गुपता जो अंतराश्य स्तर पर हास से कभी लिए के साथ हम उनका प्राइब दीपक गुपता की कविताएं हास से में चलते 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 ऐसे पड़ाव पर पहुंच जाती हैं जहां पर आप को मर्म को छूते वे वह उनकी कविता गजल मारमिक हो जाती है आपको चिंतन करने पर मजबूर कर देती है तो मैं ऐसे कभी क लिए एक बहुत ही आगर मैं दीपक कहूं कि अगर आज आगर गीत सुनाते हो तो फिर मैं गीत की आपको भूमिय दूँ यदि आप आज पहले हास से पढ़ना चाहते तो हास से बताएं तो मैं तो यह चाहूंगा कि आज आज मैं आपको प्रारंब आपको मैं एक तो दीपक गुपता है क्या तो मैं राजा राइंद्र राजा जी की चंद पंक्तियों के साथ मैं उनको आमंत्रत करना चाहूंगा की हाई कमान ने क्योंकि चुनाव के बैयार चल रही है अभी एक फेस हुआ है अवेला जब यह टेली कास्ट होगा तो हो सकता है चार जून तक आ चुके होगे लेकिन राजती किस प्रकार के रंग दिखती है धिखाती है एकि हाई कमान ने भकाई जी को निकाल दिया यानि की हीरे को कांच समझ नाली में डाल दिया पर भकाई जी ने भी हार ना मानी जोट पान के दुकान लगा ली यह देख मेरी धरमत्नी बड़े दुखी स्वर में बोली देखो जी भाईया जी पहले अपनी सत्ता कोठी बंगला कार से चलाते थे और आज पान की दुकान चला रहे हैं मैंने कारी बेखूफ ये पहले भी चूना लगाते थे और आज भी चूना लगा रहे हैं सबसे पहले तो सत्मोला कवियों की चुपाल के सभी दर्शकों का और प्रिये शुरोताओं का बहुत-बहुत धन्यवाद आभार और जहां पर प्रवीन जी ने मेरी भूमिका के लिए पंक्तियां पढ़ी हैं मैं महीं से शुरू करता हूं राजनीती का जिक्र किया उन्होंन को जमूरे से शिकायत है जमूरे को मदारी से शिकायत है सियासत ऐसा जंगल है जहां दीपक शिकारी को शिकारी से शिकायत है और इसी कड़ी में के हारा चुनाव जैसे ही वो दल बदल लिया हारा चुनाव जैसे ही वो दल बदल लिया ये सोच करके उसने अपना कल बदल ल कपड़े बदल के में लगा चल बदल लीए उपने को आइकी WordPress करता रहता हूं कि दोस्तो आदमी और नेता में एक वारीक अंतर वता है और अंतर यह होता है कि आदमी तो कभी वी नेता बन स्थ canera क्या बाकि है आप पहले ती के संद्रमा में कई बार क्या है कि सत्ता आती है सत्ता जाती है कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए मैंने कभी कहा था कि यह गलत फैमी है केवल आपकी और जूतियां गिनकर नहीं पड़ती मिया चांट लेना तुम भी अपने नाप और आईए चुनाओं का सिल्सला और संदर छिड़ा है तो मैं वहीं से कुछ पंक्तियां देना चाहता हूँ कभी किसी पार्टी विशेशका नहीं होता कभी सत्य को उजागर करता है जैसा देखता है वैसा लिखता है मैं ध्यान चामुआ मंच का भी पल में रत्ती पल में तोला पल में हैं ये माशा पल पल में ही बदल बदल दल करते रोजित माशा पी में राजनीती की भंग करते संसद में घुड़ दंग करने फिर जनता को तंग नेताय आयो रे इलेक्षन आयो रे चार कार संग लिये का फिला गोर उठा कर धंडे दाएं बाएं आगे पीछे चलते हैं मुष्टंडे चमचे पीट रखे धिन धोरा करने मोहले का दोरा दोनों हाथों लिये काटोरा नेताया यो रे इलेक्षन आयो रे ये राजनीती में भरे हुए हैं एक से एक मदारी बारी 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 करना चाहें सब कुरसी की सवारी पन पीपेटों में घर्याली फैली है चेहरे पर लाली पन पीपेटों में घर्याली चाही है चेहरों पर लाली मन करता इनको देंगाली देताया यो रे इलेक्षन आयो रे यह दीपक गुप्ता भाई मुझे जहां तक समझ को यह कभीता आपकी 25 वर्ष पुरा नहीं और लेकिन जब भी चुना वाते हैं तब तक यह नहीं हो जाती है लेकिन सफसरी वाद है कि आपकी इस कभीता के अंदर जो ओम प्रकाजादित्य जी की थे एक कुर्सी पीचारी मै किस को वरूब जो गणाक्ष्री में पुरा था उसकी जलक मिलती है आपको इसके लिए हार देख साधवादा जोर दाता लेका अब मैं जिनको सत्मोला कम्यों की चुपाल में जिनको मैं आमंत्रित करना चाहता हूं वैं होते हैं देश के सुपरसिद्ध देश के ही नहीं व आप उस पर पीट पे रहें। तफ से आप भागवत कथा और राम कथा, शुप पुरान इन सब कथाओं के माद्यम से आप सनात्न के धवजा को आप फेरा रहे हैं और आप अपनी कथाओं के माद्यम से अन्हेक समाजिक संदेशों को भी आप रखते हैं और सबसे बड़ी बात ही है कि जब आपका मेरा परिच्छा संबंद हुआ वो यह हुआ कि आपने इतने वड़े परमुख संथ होने के बावजूद भी आपने साहित परिशद संचालित सत्मोला कमियों की चपाल को आपने बहुत अपना आश्रेबाद परदान के आस्वेम आगे बढ़ करके आज भी ऐसा होता है कि जब भी आप दिल्ली होते हैं तो आपका मुझसे त्वरंत संपर्ग होता है कि प्रवीन जी मैं आपके शोग पर आना चाहता हूँ तो और सबसे बड़ी बात है कि आप एक बहुत ही स्रेष्ट कवी हैं साहित्सक कवी हैं एक मंच्य कवी की बात Healthcare कवी हैं तो मैं ऐसे कवी मना अचारे परवर बालव्यास विदांस महराज्य को आमंत्रत करता हूँ आप अपना इसी प्रकार का कवित आसत्मोला कमयोगी चपाल को परदान करें वाल व्यास को अब सभी को जैशियराम कि सरप्रथम मैं आधरनी प्रवीनारी जी इवं समस्त गणवान्य बंधू समस्त लोगों का साधर अभिवादन करता हूं तर पश्याद आप सभी लोगों को मैं साधुबाद देता हू और बार अंबार इस बात का मैं धन्यवाद ग्यापित करता हूं कि मुझे इस अद्भुत सत्मोला कवियों की चौपाल के कारिक्रम में आने का सौभाग्य हुआ है और शिठाकुरी जी की अनंत कृपा है सरप्रथम मैं कुछ दोहों से शुरुआत करूंगा जो मेरी कवित ह कर मँठेầy संवन लो हो मैंने प्राय अपने कताूं में इस बात पर बढल दिया है कि आप जादा सी ज्यादा धरातल पे काम केजिए धरातल पे रही है तो मैंने बहुत पहले लिखा था कि भले पढ़ें सब लिखित कथाएं लिये गुरु से ज्ञान पर राम नाम बिन बावरे कवन भैं कल्यान सदा ध्यान उसका धरो करेज चिन्ता मुक्त तज माया माधब भजो यही निगमागम उक्त तज माया माधव भजो यही निगमागम उक्तम इसका कारण है क्योंकि शास्त्रों का आदेश है विश्णोर माया भगवती यया सम्मो हितम जगत यह माया इतनी प्रबल है कि बड़े-बड़े धुरंदर भी इसके सामने बंदर के समान नाचते हैं तो मैंने इस विशे पर भी लिखने का प्रेतन किया था कि विश्व मोहनी शाम्भवी माया जिनका नाम सकल जगत को मोहना नियत है जिनका काम नियत है जिनका काम नबच पाए कभी हरी हर समल समल कर चलो बड़ी ही कठिन है डगर कहतदास वीदांश मनुच जो बचना चाहे कहतदास वीदांश मनुच जो बचना चाहे दीनबंद भगवान का भक्ति पत अपनाई दीन बंदु बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे और उसी भक्ती के मार्ग में मैं आप सभी को ले जाने का प्रेत्पन करूँगा, क्योंकि ये ऐसा स्थान है जहां पर हास्च के भी सरिता बहती है, जहां वीर रस का भी उदगम होता है, तो यह दिव्य प्रांगन है पर भक्ति के बिना तो सब अपूर्ण है तो मैं अपने उस रचना को सुनाने का प्रेत्म करूंगा जब मैंने सरप्रतम भागबत पढ़ा था और गुर्दीव ने जो श्लोप बताया था मैंने उसका अनुवाद किया था सच्छदानंद रूपाय विश्वोध पत्यादिहे तवेज तापत्रय विनाशाय स्री कृष्णाय वयम नुमा तो इसी कानुबाद मैं आपको बताता हूं और फिर ज्यान के गंगा में घोता लगाएंगे जगत करता जगत पालक वही संघार करते हैं शरण में आए जो उनके त्रिविधतापों को हरते हैं देवभाशा देवभाशा की परिभाशा सच्चदानंद कहें जिनको उन्ही नंदलाल गोपाला का हम सब ध्यान करते हैं इसके आगे की कड़ी मैं सुनाओंगा कि मेरा ये भगवान से लगन लगाने का उद्दिश क्या है बनू मुरली मनो हरश्याम के अधिरों पे सज जाओं अहो सुभाग्य सावरिया की संग संग गीत मैं गाओं अहो सवभाग्य सावरिया कि संग संग गीत मैं गाओं जो इतनी स्रेश्ठताना दास में तो प्रार्थना प्रीतम प्रार्थना प्रीतम बनाना पैर की जूती बनाना पैर की जूती चरण रज रोज मैं पाऊं बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे मैं अचारे प्रवर जी का हार्दिक अभिननन करता हूं आज आप हमारे शोपे आज हमारे पधारे हैं और आप जहां अपनी कथाओं के माद्यम से आप भक्ती का रस प्रवाहित करते हैं भक्तों को उनकी भक्ति के नदिया में डूब के लगाते हैं और आये चलते हैं ऐसी ही एक हमारे बीच में कवित्री हैं जो लखनव से चल करके आई हुई हैं उनका नाम होता है अनीता अरोडा आये जोड़दार तालियों से उनका स्वागत्य। अधियरा सभी को नमस्का और साधना टीवी चैनल कर खाव भीशेश रूप से मैं हार्दी का पाद करना चाहूंगे और प्रभो श्री राम के चर्णों में मैं चाहता हैं सबसे पहले निवेदित करना चाहूंगे जी स्वागत्य। शीराम रहते हैं जिसके दिल में उसे तो कोई गम ही नहीं है शीराम रहते हैं जिसके दिल में उसे तो कोई गम ही नहीं है रहता है साया सर पे हर दम कल के कोई फिकर नहीं है शीराम रहते हैं जिसके दिल में उसे तो कोई गम ही नहीं है मैं एक गीत गुन गुन आकर सुनाना चाहूंगी जी रिष्टों पे आधारित हैं तो सुने गानी बेदित करना चाहूंगी मतलग की दुनिया मतलग की दुनिया निभाते नहीं है जताते बहुत है मतलग की दुनिया मतलग की रेड़ निभाते नहीं है जताते बहुत है अरे दुनिया वालो संभल के रेहना बातों में मीठी इने के नहाना अरे दुनिया वालो संभल के रेहना बातों में मीठी इने के नहीं है जी महबत करोगे जितना भी ज़्यादा रुनाएंगे तुमको उससे भी ज़्यादा महबत करोगे जितना भी ज़्यादा रुलाएंगे तुमको उससे भी ज़्यादा नहीं है दिल उनका तुम्हारे जैसा पत्थर भी क्या डाला करती है मतलग की दुनिया मतलग के है लो निफाते नहीं है जताते बहुत हैं बहुत सुन्दर कितना निफा नहीं ये निफाते चलते हैं दिल को अपने ही बॉलों से बहुत जखम देते हैं अपनों को ये लो बहुत सताते हैं बॉलों को ये लो बहुत सताते हैं बॉलों को ये लो मतलग की दुनिया मतलग है लो निफाते नहीं हैं जताते बहुत हैं आखिरी बन सुनेगा जी ऐसे फसाते हैं जाल में मचली जैसे तडपती हैं बिन जल मचली अजी इन से तुम दिल ना लगाना जाते हैं बातों में मीठी इनके नाना करेंगे तमाशा बहुत एक दिन दुनिया हसे की हसे का समाना आज हमारे साथ सत्मोला कम्यूक जपाल में हमारा बहुत ही आनंद बढ़ाने के लिए हर्ष ब्याप्त करने के लिए आज हमारे बीच में बहुत ही देश के लब्द प्रतिश्टित फिलमकार फिलम नर्माता वृत्चित्र निर्माता मेरे बहुत ही अभिन साथी सतीश पांडे जी सतीश पांडे जी बहुत ही एक स्रेश्ट फिलमकार है हम दोनों का साथ 2000 साल से भी पुराना 2016 से भी पुराना हमारा साथ है एक सतीश जी की सबसे बड़ी उपलब्दी जो मेट्रो के जन जीवन पर आपने बनाई है कई डोकुमेंट्री और कई एक सबसे बड़ी वाद है कि अभी अभी हाल में ही पिछले जो नेशनल आवार्ड्स हुए है उसमें सतीश पांडे जी की दिल्ली मेट्रों पर बनाई गई डोकुमेंट्री को सरस्ट्रेश डोकुमेंट्री का आवार्ड विला है जो अरदार तालों के साथ हम उनका अभी हाल में ही अभी 29 मार्श को आपकी एक बहुत चर्चित फिलम रिलीज हुई है फिलम का नाम है बंगाल 1947 बंगाल 1947 देविंद नात मंडल जी जो बंगाल के थ फिर वापस भारत में आ गए लेकिन उनके छोटी फूटी एक भूलों के कारण देश का इतिहास एक बहुत रक्त रंजित हो गया एक शिद्धे उसर रक्त रंजित एक दृश्च को भी उन्होंने एक बहुत प्यारी सी एक प्रेम कथा के रूप में उन्होंने उसका स्थार्से वह गाउं मिसें छोटे चुटे चाहे वह जाती भेद हो चाहे वह इक हो मैं जिसको बते इना जो ढोडू में जाती के लोगों के साथ उनका किस प्रकार से पढ़ाना ये करना और आपने सब से बड़ी बादंविद्य है कि आप आपने इस फिल्म में जिस परकार से न्यू कुम्र्स को आपने मुझा दिया आपने उनसे काम जिस प्रकार से लिया और एक सफल फिल्म बन पड़ी इसके लिए हम बात करते हैं सबसे पहले सतीश पांडे जी का एक बार दुवारा हार्दिक स्वाल रपा तो सतीश पांडे जी मैं आपसे जानना चाहता हूं कि आप सबसे पहले मैं आपके जानना चाहता हूं प्रारंब आपका हम लोग से हुआ तो हम लोग से आपका हम लोग ऐसे पहले में आवार वेक्त करता हूं कि इतने पॉलर शूर्ष को हुए उसके आपने बुझे बुझे बुलाया और मोका दिया कि मैं अपने बारे में कुछ कह सकोँ मैं रहने वाला नाख्पूर कहूं बच्पन से नाखपूर में रहा नहीं है अच्छाँ यहां पर की बच सबसे बड़ी बात होती है कि जिस चीज की आपकी लाइकिंग होती है अगर उसी को आपने प्रोफेशन बना लिया तो इसमें मज़ा कुछ और यहाता है तो इस तरह से मैंने जब ग्राइजूशन करके मेरा मैं चाहरा था कि पूना फिल्म स्ट्यूट में मेरा एन्मिशन हो जाए तो मैंने परिशादी इंटर्यू के लिए गया लेकिं इंटर्यू में सिलेक्ट निए हो पाया तो कोई बात नहीं उसके बाद एक और कॉलेज ता स करने के लिए तो मुझे एक दिन मंडी हाउस में ही किसे ने का कि आपको पीकुमार वासुद्यूजबलार है जो हम लोग के डारेक्टर थे तो मैं उनके बाद गया उन्होंने का कि ऐसा है कि उसकर दिली में बहुँ ज़्यादा टेक्निकल एंडर नहीं थे बिल्कुल नही इसे उसकी खोश थी कि कोई मिले उनका कैमरामन या डियोपी जो होता था वो बंबे से आता था उसके लिए उनको कभी प्लाइट लेट होगी और यहां पर शीली शोज होने हैं तो उनने का कि आप आप आएंगे एक वरे ट्राय कीजिए तो मैंने शुरुबात की तो करीब इसे सब्कों की लोग करीब देड़ साल दो साल यह हं लोग का पूरा चायग्करन एजजिए सारी कहानिया इतनी सारे उसके पिस्से है क्योंकि हम लोग ऐसा एक सिरियल था जो परिवार की तरह साल हर परिवार में मतलब मैं जब घर अपने वापस जाता था तो लोग मेरे करने के बाद मेरे पास सती जी मुझे ध्यान आता है हम लोग का क्योंकि जिस टाम हम लोग शुरू हा था उस समय मैं खुद गांधरमा विद्याले से मैं संगीत विशारत का मेरा सेकंड एर था और समय पूरी हम लोग की टीम कोरस जो सो होता है उसके लिए उनकों कंपल्सरी था कि वो करना तो गांधरम विद्याले में चाहिए वो सीमा भारगा वो चाहिए वो सारे लोग आते थे तो उनसे मेरा भी परेच्छे होगा फिर बाद में इफी में हमारे सथ अजीज कुरेशी बगरा इसारी इंस्पेक्टर खान बग परिवार ऐसे बन गया था पूरे करीब 40 लोग थे एक्टर होगे टेक्निशन होगे तो ऐसे रखता था कि पूरा परिवार है और हर शाम को चार बजे मंडिया उसे चलते थे उनकर मैटाडर चलती थी मैटाडर से लेके सवामी दिन दर ब्रभनचारी का सुड़ी होता था लेकिन वह लोग के शूट महां पर होती और या जान गरिया तो चार बज़े शूट शूरू होता था रात के बारा एक बज़े दो बज़े तक अलग-छेंस कितने भी होते थे वह शूट कर पहले यह शो जो था वीक में एक बारी बारी बती था लेकिन इतना पापुलर हु सबीरinda ने इसको शरकार निकाल कि इसको हफ़ते में तीन मारी किजिए और इसमें बहुत सब्सक्राइब बहुत सारे परिवार में कैसे कैसी और इसे कैसे उल्ड़ को जाए तर उसके बाद आप अगला आपका पड़ाव क्या रहा है जैसी मैं हम लोग शूट किया तो मैं पास बहुत सारा काम था मतलब साथ दिनों का काम था इतना काम था तो मुझे छोड़नी पड़ी और फिर काफी काम किया मैंने एक दो साल लेकिन उसके बाद एक ऑफर और मिला मास कमिनिकेशन सेंटर खुल रहा था जामिया में तो वहां पर मैंने अपलाई किया और उसके द्वारा मुझे एज लेक्चर औ सेंटर ग्राफी का वह दिया गया तो वहां मैंने करीब पांच-छे साल काम किया और काफी स्टूड़न्स को पढ़ाया मतलब आपके फर्स डॉकुमेंटरी कौन से रही आचा फर्स डॉकुमेंटरी जब ना जब सोडा मैंने तो सबसी पहले जो डॉकुमेंटरी मेरी है लेकिन उसके बाद थोड़ा थोड़ा और भी कई तरह की डॉकुमेंटरी मैंने मैं अन्यक्छा की मैंने अन्यक्ति पहले के लिए अर्वन पावर्टी के उपर तो वह जर्मा उमें दिखाएगी तो यहां के जो सेक्र्यारी थे अर्भन डेवलपेंट उन्हों ने वह ड एक मौका देता हूं कि हमारे दिल्ली को एक मैट्रो की जरूरत है तो आप एक ऐसी फिल्म मनाई है जिससे पता चले कि दिल्ली को मैट्रो की जरूरत क्यों है और उसका क्या लाब होंगे और इससे हम फंड्रेजिंग भी कर पाएंगे को कितनी सारी पैसे नहां से आए तो वर तो जब फिल्म को दिखाया गया, सब काफी लोग उने सरहा इसको, तो एक दिन जब फिल्म खतम होने के बाद सेक्टी थे, उन्होंने मुझे बुलाया, कि सर आया, आप मुझे, नका सर डॉकुमेंटरी खतम होगी, अब क्या रहा, आप आये तो सही, तो फिर मुझे बुलाय गया, तो मुझे उन्होंने मेट्रो मैन, स्रीधरन से मुलाकात करवाई, उन्होंने कहा कि, उन्होंने से उतना इंग्रिजी में कहा उसका, कि इस बॉइज वर्क वेरी हार्ट, प्लीज टेक क्यार आप उन्होंने, उसके बाद, स्रीधरन साहब के साथ कब से कम, मैंने 15 नैशनल अवार्ड था, उसको मिला, अभी हाली में फेस 3 के उपर प्रेसिदेंट का नैशनल अवार्ड बिला, और मैं बड़ा खुश हो, बड़ा अच्छा लगता है, मैं सिर्फ नाम बन ली दिल्ली मेट्रो, बलकी लखनो, मुंबई, पूने, नाकूर, सब जगह के मेट बन रही है, या बुलेट्रेन बन रही है, इस सब के मैं वो करता हूँ, तो एक तरह से मज़ेदा था, लेकिन खो कहा रहा था कि यह मेट्रो का काम चली रहा है, लेकिन COVID का टाइम था, तो COVID टाइम में हम खाली थे, काफी खाली थे, मेरे बेचा जो था, हम लोगों का ओफि इसका पहला टाइटल गी था, इसका नाम था, शबरी का मोहन, तो यह कहानी ऐसी, इसका जो एक तरह से जो थे त्याट्रिकल जो नाम था, वो शबरी का मोहन, उसको हमने चेंज किया, क्योंकि फिल्म के लिए कुछ और भी चीज़े चाहिए होती है, ज़रूत होती है, एक प्रेमकता तो है, लेकिन साथ साथ राष्टर भक्ती की भी एक भावना इसमें है, तो यह 1947 की कहानी है, जिसमें की एक विलेज जो ना उसको पता नहीं था कि वो हिंदुस्तान में रहेगा या पाकिस्तान में रहेगा, तो वहां पे एक लव स्टोरी थी, और एक उची जा जो आपको कमर्शिल फिल्म है, जो पैसे कमानी के लिए हमने मनाई है, बर इसको हमने मनाया काफी सोशल रिस्क लिया, आपने पूरी फिल्म आपने स्पेशल स्क्राइब, जिन्दिगे में कुछ हटके करने के हमेशा आदत रही है, तो खुसकता है, मैं सफल हूँ या ना ह जाती नहीं होती, और भी कई पॉलिटिकल वो थी, जो हमको लगा के उसकाट, उसमें दो सुंदर गाने, अभिशेक ने पूरा जो है अभिशेक रे, जो ने गुलजार की अल्बम मनाई, बहुत सांदर, बहुत सांदर, बड़ा कर्म प्रिया, बहुत सांदर, बहुत सांद एक तो मैं सबसेड़ी बात है कि आकास अधित्य जी का डिरेक्शन, और सबसे बड़ी बात है कि मैंने पूरी फिल्म में स्क्रिनिंग आपके देखी इसमें, फिल्म को देखा तो इसमें जो वाक्य में जो जो प्लेबेक सिंगर जो आपने लिए, वो भी बड़ा शांदार गाने के जो बोल है, बड़ा वो भी शांदार, और सबसे बड़ी बात है कि जो आपका जो फिल्म का नायक है ना, मोहन, वो जिस ढंग्जेबिक तो वो भी बच्चा विल्कुल नया लिया आपने अंकुर और माम को, और बच्चों सदर में नहीं मिला, अंकुर से में चाहिए और वो भी ऑथेंटिक चाहिए, उन्होंने कई डाक्टर, अंबेटकर की किताबे पढ़ी है, कई सारी किताबे पढ़ी है, उसके बाद इसको स्क्रीट में लागा, जहां तक यह था कि अब हम दूसरी प्रब्ले में आ रही थी कि 1947 एक पीरेड फिल्म है, पीरेड क 1947 को कैसे दिखाया जाए, हम बंगाल गए, हम काफी जगा गए, तो हमें 36 गड में कवर्धा के पास ऐसी जगा मिली, क्या हुआ कि जब बंगलादीश का पार्टिशन हुआ, तो काफी बंगाली लोग वहां से छोड़के 36 गड में आ गेते, तो वो अभी तक उनके पुराने घर है, अब ही तक नहीं रहते हैं, तो हमने उसी लोकेशन को चूज किया, अब जहां तक कास्टिंग के बाद है, हमने मोहन जो इसका करेक्टर लिया है, अंकुर, वो फिल्म इस्ट्यूट से पास्ट आउट है, तो वो उस तेस लिया, तो बहुत अच्छा लगा, फिर हमन अच्छा लिया है, और उसने बहुत अच्छा रोल किया, और एक खुशी की ख़बर ही है, यह ऐसी फिल्म की उसको पुना फिल्म इस्ट्रिट में अट्मिशन मिल जाना, इस फिल्म के जासे उसको अट्मिशन भी मिला, और बाकी नायक जो आपने देखा होगा, खसरा में, अच्छे रोल किया, और अपने दिल से काम किया, और पूरी महनत से, शिबदब से, हमने तीस दिन की पूरी शूटिंग किया, तो सब का आना, जाना, खाना, पीना, रहना, जो है, आपने कुछ जगे स्क्रेशन की, मुझे इस फिल्म की जो सबसे बड़ी फिल्बदी है, कि आज, यह तो मामते हैं कि ट्रेंड बन गया, ट्रेंड इसलिए मना है, कि सरकार की ऐसे फिल्मों की परती सकरात्मिक दृष्टी, पहले क्या होता था, सरकारी पक्ष ऐसे फिल्मों को बैन करने के लिए ज़्यादा करता था, और यह आज हमारे लिए बड़ा ही बहुत अच 2016 के बाद मैं 2014 से हूँ, हमारा फिल्म फेस्टिबल होता है गोवा, मैं सबसे इंटरनाशनल फिल्म फेस्टिबल है, तो मैं कई उनकी समीतियों में जूरी में रह चुका हूँ, तो हमें कई फिल्में देखने का मौका मिलता है, जैसे प्रमिन निम कहा कि दिन में 4-5 फिल्म में देखने परते हैं, किसी भी कंटरी में भाषा भी समझ में नहीं आए, फिर भी सब्ताइटल से और वो फिल्में देखके काफी आपको एक तरह सी एनरजी आ जाती है, तो यह एक दिल में तहाई की फिल्म बनानी चाहिए, चाहे कैसी भी हो, तो बस उसी की एक उत्पत् है, कि हमने उस जैसे आपकी यात्रा है, वही यात्रा लगबग उस जैसी अपनी है, कि जब हमारे पास इतने संसाधन भी नहीं थे, तो हमने इस को शो को सुरू किया, और मोबाइल यूग नहीं था, ना फेस्बुक था, ना वाटसब था, और केवल एक सिंपल एक कॉल हु जी कि इस जो से अपना सुत्मोला कवियों का सम्मेले ने, या दो दच्षक से ज़्यादा चल रहा है, नॉर्मली हर सीरियल या हर कोई धारवाइक जो है, एक एक साल के उपर नहीं जाता, लेकिन आपकी इमत है, जो आपने कंटीनियू किया, या बीस साल से, पूरे टीम की पूरे टीम की, कोई भी काम टीम के बगार नहीं होता, अकिला आदमी कुछ नहीं, एकला चलो नहीं चलता है, आपे फिल्मेकिंग में या पूरे टेलिविजन इंडिस्ट्री में आपको एक टीम को साथ लेके चलना परता, और आपने ये बहुत अच्छा किया, कि करीब 20 स सालों से और 15,000 कभी आपके साथ जोडे हुए है, और आप यंग लोगों को वो चीजे सुनाते हो, दिखाते हो, जो खुद उनकी कलम चलती है, और लिखना शुनू करती है, मैं आपको दुबारा बता रहा हूँ, कि आपको बहुत बहुत बदाई, और इस काम को जारी रख है, कि आपके भी मिनर्मता है, कि आप एक इतने छोटे से शोव पर हमारे बच्चों को उत्सा बढ़ाने के लिए, इंक्रिस करने के लिए आप हमारे बीच में आए, आपका हार दे काभार, धन्यवाद हूँ, सत्मोला कवियों की चुपाल में आज हमने, जिन लोगों को सुना, आपने आज सत्मोला कवियों की चुपाल का जब ये परसारन हो रहा होगा, उस समय, लगभग जून की, जिसके बोलतों, जेट की गर्मी शिखर पर होगी, ये जो कविताएं आपको बहुत शितलता प्रदान करेंगी, चाहे वो आचारे जी की कविता हो, चाहे वो दीपक गुपता जी के कविता हो, चाहे हमारे युवा साथी प्रशान तवस्ति प्रखर की कविता हो, तो मिलते रहिए, देखते रहिए, सत्मोला कवियों की चुपाल, अभी लेते हैं एक अंतराल, वेफसाइक अंतराल, वेफसाइक अंतराल के साथ मेरे साथी परवल, परताफ सिंह राना, प्रशान्त, अवस्ति के साथ आप जुड़े रहें, सत्मोला कवियों की चुपाल म में मिलते हैं एक छोटे से कमर्शल प्रेक के लादे में तेरे बच्चे का बाप बने वाला हूं यह देख ओ फुद्दू एक गया से बड़ा गुबार अपनी मा को दिखाई हो लाइफ में कुछ बातों का पच्छना बहुत मुश्किल और जब हो साथ सत्मोला और उसका चट आएफ मधियू सिंद सत्मोला नंकिस इससे बेटर आ नाहती सत्मोला नंकिस इससे बेटरेंक सफ मुला नंकिस साथियों अंतराल包 के बाद ने एक बार लिए फिर से स्वागत है आपके अपने मन पसंद प्रोग्राम सत्मोला कवियों की चौपाल में और आज इस कवियों की चौपाल में एक ऐसी भूमी जहां पर रस्कान जैसे महान कवियों ने जन्म लिया और उनोंने जब छंद विधान को लिखा तो कहीं न कहीं उनी की एक अगली पीड़ी के या कहूं उनके जो साहित है उस साहित के एक धजवाहक के रूप में उन छंदों को आगे बढ़ाने के लिए हमारे बीच में मुंबई से सुखमिला अगरवाल जी आ रही है आईए उनका जोरदार तालियों से स्वागर करते हूँ सबस्क्राइब करती हूँ और साधना टीवी को बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ मुझे उसर देने के लिए मैं राम चंदर जी पर अपने कुछ उद्वार पेश कर रही हूं सुखिएगा स्वागत बड़े दिन बाद ये अद बुद हमें पैगाम आया है किया संघर्ष मुद्दत से वही अब काम आया है किया संघर्ष मुद्दत से वही अब काम आया है विराजे है आयोध्या में हमारे राम राजा बन विराजे है आयोध्या में हमारे राम राजा बन मिला सौभाग जीवन को दरस अविराम पाये है मिला सौभाग जीवन को दरस अविराम पाया है बहाते थे नयन व्याकुल विरह की पीर बरसों से कृपा से आज अब इनको जराव श्राम आया है सितारों से सजी नगरी बड़ा प्यारा न जारा है सितारों से सजी नगरी बड़ा प्यारा न जारा है जरा ठेरो करो दर्शन अयोध्याधाम आया है जरा ठेरो करो दर्शन अयोध्याधाम आया है जगत सारेन देखा है लला की ताज पोशी को मची है धूम दुनिया में भला परिनाम आया है मची है धूम दुनिया में भला परिनाम आया है अब एक प्रेम पे गीत गाना चाहते हूँ जी जी स्वागत पे प्रेम गाती हूँ मैं प्रेम जीती हूँ मैं प्रेम के प्रिस्ट पर प्रेम गड़ती हूँ मैं डूब कर प्रेम में जब मैं तिरने लगी डूब कर प्रेम में जब मैं तिरने लगी क्रिश्न की राधी का बन समर्ती हूँ मैं जी स्वागत है साधना में तपी साधना में जली साधना में हसी साधना में खिली राग की रेत पर जब हुई मैं दफन तब ही ने है नदी मुझ में आकर मिली प्रेम के मगन अब चेहकती हूँ मैं प्रेम पी के मगन अब चेहकती हूँ मैं क्रिश्न की बासुरी सी बहकती हूँ मैं और अंतिम बंदेर जी स्वागत है राधी का बन गई प्रेम में जब पड़ी राधी का बन गई प्रेम में जब पड़ी प्रेम की हत कड़ी राधी का बन खड़ी अब ना कोई खता अब ना कोई सजा अब ना कोई खता अब ना कोई सजा पाउं की बेडियां खुद बखुद खुल पड़ी अब सदा हर घड़ी कुछ निखरती हूं मैं अब सदा हर घड़ी कुछ निखरती हूं मैं कृष्ण की बासुरी सी सवरती हूं मैं बहुत ही शांदार आपने राम लला के आगमन पर खुशियों भरा संदेश दिया तो वही कृष्ण को प्रेम का और मैं समझता हूं कि प्रेम का इससे बहतर कोई उधारण नहीं हो सकता है कृष्ण पर प्रश्ण उठाना सरल है लेकिन स्वयम में कृष्ण के जीवन का एक अंश भी जीना उतना ही कठिन है बेटियां और भारतिय बेटियां शारिता में वीर्ता में कभी भी पीछे नहीं हटते हैं वो अपनी स्वयम की रख्षा करने के लिए अपनी देश की रख्षा करने के लिए अपने स्वयम के प्राणों को ने उशावर करने में भी कभी पीछे नहीं रहती हैं मैं इस भारत की उन नारियों को उन शक्ति स्वरूपा नारियों को नमन करता हूं और इसी साधना को आगे बढ़ाने के लिए हमारे बीच में शाज अहापुर से सुमन पाठक जी आ रहे हैं आए आमंतरत करते हैं उनको आप सबकी जोड़दार तालियों से प्रडाम करती हूँ आप सभी को और साधना चैनल का बहुत बहुत आभार कि इस कावे यग्यशाला में मुझे भी एक आउती डालने का आफसर मिला और चुकि मैं ग्रहनी हूँ तो बात ग्रहनीयों से ही शुरू करती हूँ ग्रहनीयों की मना हस्तिती तक जहां तक पहुँच पाई हूँ अगर आपको लगे कि मैं पहुँच पाई हूँ कहीं हद तक तो आशिरवाद दीजेगा कि पूरे घर का ध्यान है और दिखे बस काम ग्रहनी बनकर रह गई नहीं किया कुछ नाम नहीं किया कुछ नाम रही परिवार समाले और साल बीतते गए जाडते घर के जाले किन्तो कभी इस ओर नहमने ध्यान लगाया हम में भी कुछ खास इसे फिर क्यों विसराया सभी ग्रहनियों ग्रहनियों को कुछ संदेश देना चाहती हूँ सभी ग्रहनियों आज से मान लो मेरी बात थोड़ा समय गुजार लो तुम अपने भी साथ कुकर की ये सीठियां चिड़ा रही दिन रात चकला बेलन ही मिले शिक्षा की सौगात शिक्षा की सौगात की मिलते हर दम ताने कहते घर में पड़ी पड़ी करती हो बहाने तभी एक दिन मन को हमने पुना जगाया और गही लेकनी हाथ शौक फिर से चर रहाया अरे माना माना हमको लोग कहेंगे अब नो सिखिया इस उम्र में माना हमको लोग कहेंगे अब नो सिखिया अरे हमें नहीं परवा मिले जब मन की खुशिया और चुकि चुनाओं का मौसम चल रहा है तो कुछ चुनाओं पर क्यों न हो जाए मैं चाहती हूँ सभी लोग मतदान करें बहुत हमारा अधिकार ये मिला है लोग तंत्र में तो उसका निर्वाहा करें हर जाति लिंग भेद को दिल से मिटाए हर गीत मीठा होता है गर गुन गुनाए हर गीत मीठा होता है गर गुन गुनाए मौसम है चुनावी ये जनता का स्वयंबर मौसम है चुनावी ये जनता का स्वयंबर किसके गले में आएंगे जैमाल डाल कर चुनिये जरा सभल कर धोखा न काईए हर गीत मीठा होता है गर गुन गुना आए और वैसे तो कोई नहीं दिखता और चुनाओं के टाइम सब पार्टिया निकल पड़ती हैं चाहे कुछ भी हुआ हो चाहे कुछ जनता के साथ ना किया हो तो कुरसी के लिए इनकी टोलीया निकल पड़ी मोसम है हज का कितनी बिल्लीया निकल पड़ी गिनवा सको तो इनके चुहे गिनाई हे हर गीत मीठा होता है घर गुन गुनाई बहाँ सुन्दर बहाँ सुन्दर हर गीत मीठा होता है घर गुन गुन गुनाई और अंतिम बन जी कि अधिकार ओकर तब्वे का निर्वाह कीजिए कुछ स्वेंब की कुछ देश की परवाह कीजिए कुछ स्वेम की कुछ देश की परवाह कीजिए मतदान पहले बाद में जलपान पाईए हर गीत मीठा होता है घर गुन गुनाईए बहुत सुन्दर और एक गीत प्रस्तुत करती हूँ कि आज हमारे इतिहास को बहुत तोर मरोर कर हमारे नौनिहालों को बताया गया है उसकी उस पर मैंने लिखा है कि भारत का गौरव शाली इतिहास सुनाने आई हूँ और बूंदें कुछ इस स्वर्न कलश से मैं चलकाने आई हूँ और राम के आदर्शों का डंका सकल विश्व में गूंज रहा और राम के आदर्शों का डंका सकल विश्व में गूंज रहा और कृष्ण के उपदेशों को सकल विश्व है पूझ रहा बुद्ध स्चांती संदेश लिए पूरी दुनिया में घूमे थे क्याग और तपके बल पर हम दुनिया भर से उंचे थे तो विश्व गुरु था भारत अपना यह बतलाने आई हूँ बुदे कुछ इस स्वर्ण कलश से मैं चलकाने आई हूँ यहां का धन बैभव पूरी दुनिया को बहुत लुभाता था और रत्न चड़ित मंदिर प्राचीरे देख शत्रु लल चाता था गौरी गजने तुर्क सिकंदर के छके थे छुड़ा दिये और भारत से गोरे भीस भारत से वीरों ने मेरे भगा दिये तो ऐसी सोने की चिड़िया का वैभव गाने आई हूँ बूंदें कुछे से स्वर्ण कलश से मैं चलकाने आई हूँ शूने विश्व को दिया बहुत दी शांदार कविताओं का सयोजन आपने प्रस्तुत किया आपने पहली कविता को जब प्रस्तुत किया तो आपने कहा कि हमें सिर्फ ग्रहडी बन करके नहीं रहना है हाँ यह बात अलगे कि आप कितने भी पड जाएं लेकिन सही मायने में करतव्य का दिर्वाहन करना एक घर बीच में काम आजी हो ना है आप घर बैठ कर भी कई अनेकों प्रतिभाओं को लेकर के आगे आ सकती हैं हमारे बीच में हर्दोई से आज पधार चुके हैं देवेंद्र सिंग चौहान सुरेश जी मैं आमंत्रित करता हूं उनको आप सबकी जोड़दार तानियों के मांदू से नमस्कार सभीगा अजन्दन मावाली के पावन चरणों में एक शन्द निवेजित है कि सरसे सुबोधे सुरे सुमेता सुहानी सुची मन में मसालो मन्जू ममता जगाए मां कमले निकुंजे कले कभीता कलिते कावे मधूप मधूर मन महीमा सुहाए मां मेरे मन मंदिर में ममता मई है मां तो कर उजियारन से मोह की मिटाए मां जोत्सना जगाए विधू फूले फले प्रेम जग कविता में कंचन की चमक दिखाए मां कविता में कंचन की चमक दिखाए मां एक इतिहास से लेते हैं पंडित राम प्रसाद विश्मिल और अस्फाक उल्ला खां जो चरित एक छंद के माध्यम से आप देखें आप सब प्रभूत द्वर्ग बैठा हुआ है कि बारू बारू रोक टोक करिये न सुफा को तेरे मेरे रासते अलग देख लीजिये जू जना फिरंगियों से सिसु का खेलू नहीं धार तलवार की सलाह नेक लीजिये बांद कर सीश पर निकला कफन यह चीर कर आत्मा में देश देख लीजिये कि भाव को असुफा को कहा सुन मेरी बात राष्ट्र यग है तू लिख सीश एक लीजिये राष्ट्र यग है तू लिख सीश एक लीजिये एक चंद चूंकि मेंवाल प्रताब पुष्टक हमारी प्रकासित हो चुकि उसका एक चंद निवेधित करते हैं जब पेटी चंपा वहां जंगल में है और बाल चपल सुभाव से राणा प्रताब से पूंचती है कि आप कैसे राजा है कि तुम कैचे लाजा बापू भागे बन घाती फिलो खाने को न लोती मिले पीने को न पानी है चिंगा चन ताजू नहीं काचे कुछ गूफा छेज नित कवलो भागो जलो जहां बची नानी है कि चिल कुटू पटू धाले बनी माहलानी खली छत्रू लल काल ते तो छिपतू भवानी है अब ये जनम भूमी दलच मिलेंगे कई छे माला हू मलेक्ष तब छफल जवानी है एक चरित्र अवर प्रयास करेंगे दो तिन चंद देंगे एक रूप होती कन्या है विक्रम सिंग सोलंकी की जो गुजरात में एक कोई राजी हुआ करता था और उससे औरंग जेब का चित्र तूट गया था उस पर उसने और सिगायत की विसातिन ने तो उसने आक्रमर किया और कहा कि इस लड़की का डोला दीजिए और इसको मैं पुष्टक लिखी गई है तो उनको राज सिंग को यह सुता पत्र लिखती है और उसका पिता कहता के रहे चली जाओ नमालूम कि तुम भी चली जाओ तुमारा बढ़ जाएगा तो उसके कुछ चंद जो है निवेदित करते हैं जहां तक चल पाएंगे जी जी स्वागत कि राज पूत कुल में है मैंने तातो जन्म लिया बन मुगलानी निज जाती क्याल जाओंगी यहन को सव्पत न आई तुम्हें लाज तात उदर कटारो मारो प्राले लूटाओंगी राज हनसी निये कैसे गीध पटरानी बने जोहर की ज्वाले बीच तन ये जलाओंगी पुष्प देव पूजायोगी रहूंदेगा पिसाच जब करकर वाल लेके चंडी बन जाओंगी एक गंगो तक छंद का प्रयोग है कि लूट ले लाज ऐसा न होगा कभी जान लो मैं पिता जी मरूंगी अभी आन पे देश की मैं लुटा जान दूँ सान छण में मिटा तुर्क की दूँ सभी कामना जो बसाए फिरे मोद में काट गृवा गिरा दूँ धरा पर अभी मार लूंगी कटारी अभी पेट में चांट लूंगी कनी आज हीरा अभी तो यह सुनके राज सिंग को पत्र लिखा है कि सुता ने बिचार पत्र लिखा राज सिंग को यूँ जिसे निजे दूत से मिवाल को पठाया है कि आपका महान बंसुरावल का रक्त भराबन मुगलानी साह फर्मान आया है असहाय यबला की आप ही बचाएं लाज सांगा बलीदान ना प्रताप को भुलाया है अव पाल की पे बैठ बीर जा रही हूं दिली ओर प्यारे मन मंदिर में तेरा यस चाया है वीर तुम मेरी यदी मदद करोगे नहीं करूँ भी सुपान रभी जोती में समाऊंगी कुंठा भरे मन से मैं चली जाऊं स्वर्ग भले निज मात कोख कोन कभी भी लजाऊंगी काली बन काटूंगी मैं रण में पिसाच मुंड सत्र बोटी काट काट गिद्धों को खिलाऊंगी करके शुरेश तेरी याद मर जाऊंगी बहुत ही शांदार आपने चंद और कविता के विशय आपने लिए वह विशय रहे जिन विशयों को उठाना आज के समय में बहुत जरूरी है आईए चलते हैं इसी कविताओं के क्रम में मैं बुलाना चाहता हूँ शिमला से पधारे हुए पवन शर्मा जी को आप सबकी जोड़ाद तालियों से दर्वप्रथम माशारदे को प्रणाम और मंच पर विराजे सभी कविगन को मेरा साधर नमन मैंने एक गीत लिखा है जो गाओं के उपर है गाओं का विकास तो बहुत हो रहा है लेकिन संसकार भी खतम होते जा रहे हैं तो उसी पर ये गीत मैंने लिखा है कि मेरा गाओं गाओं का रहा शहर हो रहा है मेरा गाओं गाओं का रहा शहर हो रहा है चश्मे का मीठा पानी भी जहर हो रहा है आदुनिकता की दौर में सब धर बार बिखर गया अदुनिक्ता की दौर में घर बार बिखर गया बजुर्ग घर में अकेले बेटा शहर निकल गया पैसा गारी सब कुछ रिष्टा जरजर हो रहा है मेरा गाउं गाउं का रहा शहर हो रहा है कभी थे खेत हरे भरे अब वो बंजर हो गए खेतों के मालिक तो सुनर और बंदर हो गए गाए सरकों पर कुटा विस्तर पर सो रहा है मेरा गाउं गाउं का रहा शहर हो रहा है अपनी बोली अपना पहनावा सब भूल गए अपनी बोली अपना पहनावा सब भूल गए परने गए बच्चे शहर बंद गाउं की स्कूल हुए राम राम नहीं हाई हेलो का कल्चर हो रहा है मेरा गाउं गाउं कहा रहा शहर हो रहा है पहले घंटों बैठ कर खूब बाते किया करते थे दादा नानी से बच्चे कहानिया सुना करते थे अब गूगल से ही सब काम हो रहा है अब गूगल से ही सब काम हो रहा है मेरा गाउं गाउं कहा रहा शहर हो रहा है मेरा गाउं गाउं कहा रहा शहर हो रहा है तो एक और गिद सुनिएगा जो प्रियम के उपर मैंने लिखा है तो जिसने गैर समझकर हमसे किनारा कर लिया इस दिल ने फिर उनसे इश्क दोबारा कर लिया दिल से चाहा उनको बस यही खता थी हमारी आँख बंद करके हमने एतवार तुम्हारा कर लिया हम तो मरते रहे उन पर कभी कहा नहीं मगर दूर से ही देखकर हमने तो गुजारा कर लिया दूर से ही देखकर हमने तो गुजारा कर लिया कभी तो समझोगे यही सोच कर चुप हूँ कब से दिल ही दिल में तुमसे इश्क धेर सारा कर लिया लोग पोचते हैं मुझसे क्यों पीते हो तुम इतनी बात निकली तो हमने जिक्रत तुम्हारा कर लिया धन्यवाद बहुत सुल्बत पवन शर्मा जी आपने जो प्रेम पर और गाओं यह दो विशय चुने यह बड़े अच्छे विशय हैं आपने बहुत अच्छी बात कहीं मैं इस जो आपने नेताओं को सोच समझक्वे तो उसको मैंने राजनीती को जो मैंने लिखा हुए कुछ इस तरह ट्सपाफ एसे की राजनीत की नीत गजब है और नेताओं की प्रीत गजब है निखिल श्रीवास्ताउजी को कि वो आए और कविताओं के साथ में स्क्रम को आगे क्यों ले जाए सभी को धन्यवाद कहूंगा और सबसे पहले कि साधना टेवी को धन्यवाद दोंगा पटल पे मजू सभी आदरिये को मैं नमंग करता हूं हम अभी कुछ साल पहले हम जो है क्रोना से बीते हैं और तीन सालों में हमने सब कुछ देखा जो नहीं दिखने चाहिए था जी और जो जा चुके हैं उन्हीं की याद में जो मैंने लिखा है कविता को सी को पेश करूंगा और जहां में तुटी होगी माफ करिए गए हूं हुआ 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 ह मेरे खुए वह अपनों से मिला रहे हैं आगे देखेगा देखो जरा इन री तिरिवाजों की बिद्धमना अपने अब मुझे नाम से नहीं बुला रहे हैं लो लुप्टावा हूं सफेद कपड़े में लो सिंटा हूं घर की आंगन की हवाओं में आगे देखेगा बड़ी कि बड़ी और जीब सी बियकुलता है अपनों की चीठ जो सनाईि baru मुझे कानों में बड़ी जीबसी वह अपनों की चीक जो सुझान की मुझे कानों में कंश्य। से लेटा रहता है व्यक्ति जो मर जाता है तो वह चीक कर भी ने ब्रादा पाता पता है कि हम आपको देख रहे हैं उसी पर लिखा है कि बड़े जीब सी वैकुलता है अपनों की चीक जो से देती ही मुझे कानों में मेरी अपनी ही चीक अब खोशी गई है मेरे यांगन की हव में रो रही है हर वो आखे अब रो रही है हर वो आखे अब जिनोंने हमें कभी सहराया नहीं देखो जरा देखो जरा कितनी ही वैकुलता पूरवग अब ढूर रही है वो आखे जिनोंने हमें कभी भुलाया नहीं रो रही है हर वो आखे अब जिनोंने हमें कभी सहराया नह देखो जरा कितनी वैकुलता पूर्वक अब ढूर रही हैं वो आखें जिनों हमें कभी भुलाया नहीं लोग लुटा हूँ सफ़ेद कपड़े में तो सुम्टा हूँ घर की आगन की हवाओं आगे देखेगा लेटा हूँ अब मैं अपनहीं आगन में रो रो के भीगी हुए हर आखें और उनके ही हाद लगे हैं मुझे नहलाने में बड़े ही प्यार से सब लगे हैं मुझे सजाने में सब परिशान थे हैं मुझे लिटा देख और लगे थे मुझे सजाने में रो रो के अब बुरा हाल है अब विदा करने में मेरे अपने ही अब कह रहे हैं मेरे अपने ही अब कह रहे हैं क्यों देर कर रहे हैं उसे ले जाने में मेरे अपने ही कह रहे हैं क्यों देर कर रहे हैं उसे ले जाने में लो लिटा हो सफेद कपड़े में तो सिंटा होगर की यान की हवाओं में अब उठे हैं कई हाथ मुझे अपने कंदुम टिकाने में बड़ी तेजी से अपनोंने पक को बढ़ाया है और मेरी अंती मयाता ले जाने में बड़ी व्यकुलता पूरवक मेरे अपने ही लगे हैं मुझे जलाने में लो लुटा हो सफेद कपड़े में लो सिंटा हो घर की आंगन की हवाओं में कि माता पिता को हम पूछते रहते हैं पिता का अपना सम्मान है माता बच्चे को नो महना पेटन रखती है और पिता जब से पैदा होता है तब सबसको लेकर चलता है और आज भी लगता है आप आऊ पूछो कि सब ठीक है ना बेटा पर ये शब्द कानों में आते ही नहीं पर ये शब्द अब कानों में आते ही नहीं सब नज़र आते हैं पापा बस आप नहीं सब नजर आते हैं पापा बस आप नहीं कोई नहीं है अब जो आकर बोले बेटा घबराना नहीं मैं हूँ ना मन करता है कि पहले के जैसे आप से घंटों बैटके बाते करूं पर अब मेरी ये किसमत में है ही नहीं पर अब ये मेरी किसमत में ही नहीं सब नजर आते हैं पापा बस आप नहीं आप यादों में जिन्दा हो पापा फिर भी ये दिल चुपके चुपके रोता है यादों में जिन्दा हो पापा फिर भी ये दिल चुपके चुपके रोता है कोई नहीं है कोई नहीं है आज भी हर वो पल याद आता है जब हसना रोना दिल से निकलता था है ये लफ सब खैगर गया है आप बहुत याद आते हुं पापा बहुत याद आते हैं पापा सब मुषय को आपने चुआ और यह विशय अपने ने कहते हैं एक अश्वासरा कि रहा कि इसमें आपने कहा कि पिता वह चत होती है जिसके रहते हुए हमें तमाम बारिष धूल धूप दुआ इन सब का एसास नहीं होता है और शायद जब कभी डांट लगाते हैं तो वह उस छत के समान हो जाते हैं जो शायद एक टीन की छत होती जो काफी मजबूती से रहती और अपने उपर पढ़ने वाली तमाम समस्या को वह सिर्फ आवाज के माध्यम से आप तक पहुंचाते हैं शायद है कि वह समस्या जब सीधे आप तक पहुंचने लगती है तब आपके पास में कोई उत्तर नहीं रहता है कोई प्रश्ण नहीं रहता है आज वीडियो सेग्मेंट के क्रम में आज हमारे साथ जूड़नी हैं देश की लब्द परतिष्ठित कवित्री सालिनी मुंजाल जो की सुपरसिध अस्ट्रोजर भी हैं मोहाली से आज हमारे साथ जूड़नी है जोर जवर्दात तालियो के साथ हमिए का स्थावब्द करें बड़ी अजीब रिवायते हैं इस इश्क की बड़ी अजीब रि दोस्तो अजीब रिवाइते हैं इस इश्क की ना कोई वसीयत ना लिखा ना पड़ी ये दिल किसी और का हो जाता है दोस्तो मीठा डालने या मीठा खाने से ही जिन्दगी में मेठास नहीं आती कुछ दोस्त और कुछ रिष्टे भी ऐसे होते हैं जिनकी वज़ा से जिन्दगी में मेठास बनी रहती है दोस्तो अजीब रिवाइते हैं इस महबत की बड़ी अजीब रवायते हैं इस मुहबत की जिद दिल करता है तड़ब आँखे जाती है आदतें बड़ी अजीब थी मेरी रिष्टों में ऐसे घुल जाती थी जैसे दूद में शकर लेकिन बड़ी देर से ऐसास हुआ अब तो जमाना शुगर फरी का हो गया है इश्क का भी अचीब अंदाज है दोस्तों कभी मिलकर भी बेचैनियां और कभी खयाल से भी सकून मिल जाता है इश्क का सितम तो देखिए इश्क का सितम तो देखिए बादशा को भी चाहत का फकीर बना देता है कितने अजीब है ना ये महबत के रिवाज कितने अजीब है ना ये महबत के रिवाज ना सलाके हैं ना दिवारे हैं ना कोई ताले फिर भी इनसान कैद रहता है उसकी महबत में जिसके साथ रहना चाहता है जुबा से रोको तो आँखों से चलक जाता है ये जजबा इश्क है जनाब इससे सबर कहां आता है दिल में जगां बनाने के लिए पहले दिल तक जाना पड़ता है रिष्टे यूं ही नहीं हो जाते खास पहले दिलों जांसे निभाना पड़ता है महबत का भी अजीब ही दस्तूर है दोस्तो महबत का भी अजीब ही दस्तूर है दोस्तो जिससे तलब होती है वही यतन करता है जिससे तलब नहीं होती वो परवाही नहीं करता इश्क वो है जिससे सबर का लिहाज नहीं इश्क वो है जिससे सबर का भी लिहाज नहीं बेहद नशीला है इसका कोई इलाज नहीं बेह अ रहे रहे शोंगा इसके को अ जाए बेह शोंगा हुआयां झाल पाई झाल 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 झाल